दोस्तों ये खड़ी हुई है आप लोगों के सामने brand new Bajaj Pulsar 150 का नया ब्लू कलर ऑप्शन। दोस्तों मैंने इसका डिटेल रिव्यू आपको दिया था कुछ दिन पहले एलईडी मतलब Digital Meter वाली का, बट दोस्तों वो ना उसका रेड कलर था। आप लोगों की तरफ से डिमांड थी कि भाई जो ब्लू कलर है उसका भी रिव्यू करो और हम देखना चाहते हैं कि ये 150 कैसा इसमें लग रहा है। सो, आज के इस वीडियो में दोस्तों इसका डिटेल रिव्यू आपके सामने रखने वाला हूँ। I hope दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग प्लस इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर दोस्तों आप इस बाइक के बारे में जानना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको डिटेल्स में बताऊंगा कि कंपनी ने इसमें क्या क्या चेंजेस लाया है, क्या कुछ नया आपको इसमें देखने को मिल रहा है। तो चलिए फिर दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। बात करते हैं brand new Bajaj Pulsar 150 twin disc model के बारे में। अगर चैनल पे पहली बार आया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन भी आप तक पहुँचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। सो, चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं ब्रांड न्यू Bajaj Pulsar 150 में कंपनी ने एक्चुअल में क्या चेंजेस किया है। दोस्तों pulsar 150 में आपको नया क्या चेंजेस आया है इसके बारे में आप सबसे पहले जान लीजिए। देखिए इसमें ना मेजर आपको तीन चेंज मिला है, सिर्फ और सिर्फ तीन चेंज है, उसके अलावा कोई चेंज नहीं है। ठीक, सबसे पहले आपको यहाँ पे pulsar 150 की नई बैचिंग देखने को मिल रही है। आप देख पा रहे हैं 150 बैचिंग, जो कि नया कंपनी ने एक वाइट में दे के हाईलाइट करने की कोशिश की है। ये पहले सेम ग्राफिक आता था, कोई चेंजेस नहीं है, बस यहाँ पे नया 150 डाल दिया कंपनी ने। उसके बाद मेजर अपडेट आपको पता है कंपनी ने यहाँ पे फुली Digital Meter डाल दिया। जी हाँ, फाइनली अब इस बाइक में आपको फुली Digital Meter मिलता है। उसके बाद यहाँ पे एक नई चीज़ ऐड कर दी है, चार्जिंग पॉइंट। ये देखिए यहाँ पे कंपनी ने चार्जिंग पॉइंट इसमें डाल दिया है। उसके अलावा दोस्तों इस बाइक में कोई चेंज नहीं है, बाकी सारी चीज़ें आपको सेम पहले की तरह देखने को मिलती है। अब दोस्तों कंपनी ने भाई इतना चेंज किया तो प्राइस तो उसका बढ़ाया होगा। लास्ट टाइम एक्स रूम प्राइस आ रही थी लगभग ये वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, लेकिन अब दोस्तों इसका दो हज़ार प्राइस बढ़ गया है। ये one lakh twenty two thousand, एक लाख बाईस हज़ार रुपये के आसपास की एक्स रूम प्राइस हो गई है। तो भाई कंपनी ने जो प्राइस है वो भी इसका बढ़ा दिया है, जो कि मुझे इस बाइक का थोड़ा सा आप कह सकते हैं आप माइनस पॉइंट लगा है कि भाई इतना सा अपडेट में इतना प्राइस बढ़ाना ठीक है। अपडेट आया थोड़ा प्राइस बढ़ाने में बुरा नहीं है, बिना अपडेट के बढ़ाने में प्राइस और बुरा है, बिना आपने अपडेट किया प्राइस बढ़ाया तो I think ठीक है। चलिए रिव्यू में आते हैं। सबसे पहले मैं की ऑन करता हूँ, उसके फ्रंट में आता हूँ। दोस्तों जैसे ही हम फ्रंट में आएंगे सबसे पहले आपको यहाँ पे दो छोटे छोटे पायलट लैम्प आपको इस बाइक में देखने को मिल जाते हैं, ठीक, जो कि काफ़ी अच्छे लगते हैं। मेन लाइट में दोस्तों इस बाइक में आपको हेलोजन लाइट देखने को मिलता है। मैं आपको पास मार के दिखाता हूँ, you can see यहाँ पे आपको हेलोजन लाइट इसमें देखने को मिलता है। कंपनी ने जो हेलोजन लाइट दी है दोस्तों इसकी बहुत ज़्यादा अच्छी है, काफ़ी अच्छी जो लाइट है कंपनी ने यहाँ पे इसमें यूज़ किया हुआ है। जो टर्न सिग्नल लैम्प है वो आपको यहाँ पे बल्ब देखने को मिलता है, आप देख सकते हैं यहाँ पे कंपनी ने टर्न सिग्नल लैम्प बल्ब यहाँ पे ऑफर किया है। एक थोड़ा सा मुझे माइनस पॉइंट लगा, I think company को यहाँ पे एलईडी दे देना था इस बार। यार एलईडी अगर आप दे देते ना तो 150 और भी बहुत ही परफेक्ट हो जाती है। बस एलईडी की कमी मुझे लगता है कि इस बाइक में रह गई है। ठीक, फ्रंट में दोस्तों इस बाइक में आपको जो सस्पेंशन मिल रहा है आपको टेलीस्कोपिक मिलेंगे। सस्पेंशन की क्वालिटी आपको यहाँ पे बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है, टेलीस्कोपिक है बट अच्छी सस्पेंशन कंपनी यहाँ पे ऑफर करती है। टायर साइज दोस्तों फ्रंट में इस बाइक में आपको बता दूँ देख पा रहे हैं यहाँ पे नाइनटी नाइनटी नब्बे नब्बे के टायर साइड आते हैं, सेवनटीन इंच व्हील के साथ में आएंगे। ठीक, बात करें ब्रेकिंग के बारे में, तो सबसे पहले कंपलसरी चीज़ जो कि हर 150 में मिलेगी आपको, इसमें आपको single channel anti lock braking system मिलता है। जी हाँ, एबीएस है, सिंगल चैनल एबीएस मिलता है अकॉर्डिंग टू इंडियन गवर्नमेंट। सभी 150 से 150 या फिर 150 बड़ी गाड़ियों में सिंगल चैनल एबीएस आपको देना कंपलसरी है। प्लेट साइज़ के बारे में मैं बात करूँ तो फ्रंट में इसमें आपको 282 दो सौ बयासी एम एम के आसपास की जो प्लेट साइज़ है वो आपको इस बाइक में फ्रंट में देखने को मिल जाती है। कितना? Two eighty two M, sorry two eighty two नहीं यार, दो सौ अस्सी एम एम की प्लेट है इसमें। एम टी और आर वन फाइव में आती है दो सौ बयासी, इसकी दो सौ अस्सी एम एम है। इतनी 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 सी छोटा फ़र्क पड़ेगा। ठीक, बात करें इसके इंजन के बारे में दोस्तों, आप लोगों को बता दूं इंजन टाइप में आप लोगों को इस बाइक में जो है इंजन टाइप में 149.50 सीसी का air cooled four stroke two valve twin spark plug जो इंजन है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलता है। साथ में आपको बता दूं दोस्तों इसके पावर एंड टॉर्क के बारे में, दोस्तों ये मैक्सिमम पावर में 14 पीएस के आसपास की पावर मिलती है एंड 13.25 के आसपास का जो न्यूटन मीटर टॉर्क है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलता है। यानी कि दोस्तों इस बाइक में आपको जो पावर एंड टॉर्क है वो भी आपको बहुत अच्छा देखने को मिल जाएगा एंड पावर एंड टॉर्क इसकी काफ़ी अच्छी आ रही है। कूलिंग सिस्टम में एयर कूलिंग इंजन मिलता है। फ्यूल सिस्टम में इसमें आपको एफ आई देखने को मिलता है जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। दोस्तों इसे number of five speed gear box के साथ में डिज़ाइन किया गया है और इसमें आपको नॉर्मल वेट मल्टीप्लेट जो क्लच है वो आपको मिलेगा। बोर साइज इसकी 57 एम एम है, स्ट्रोक साइज 56.4 एम एम के आसपास की देखने को मिल जाती है। प्लस दोस्तों बजाज का इसमें आपको डी टी एस ए इंजन मिलेगा। दोस्तों आजकल मैं एक चीज़ नोटिस कर रहा हूँ कि बजाज अपने इंजन में ना काफ़ी इंप्रूवमेंट लाया है। इनके इंजन में इतना ज़्यादा इंप्रूवमेंट आ गया दोस्तों कि भाई इनका जो इंजन है काफ़ी स्मूथ हो गया। अब कोई भी आपको जो नॉइज़ वाला साउंड आता है, जो प्रॉब्लम आती थी, वो ऐसा कोई इशू जो आपको इनके इंजन में अब आपको देखने को नहीं मिलता। तो ये चीज़ आपको काफ़ी अच्छी मिल जाएगी। ठीक, चलिए अब दोस्तों बात कर लें एक चीज़ और, उसमें आपको बता दूँ इसमें आप लोग को जो है ना यहाँ पे ए ट्वेंटी की जो बैचिंग है वो भी दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है, जिसे हम B S six phase two भी कहते हैं। ठीक, तो ये था दोस्तों इस बाइक का कंप्लीट इंजन स्पेसिफिकेशन। चलिए बात कर ले दोस्तों इस बाइक के माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों आपको मैं बता दूं ये बाइक मिनिमम आपको लगभग माइलेज देगी, लगभग आपको बता दूं फोर्टी टू नहीं सिक्सटी मैंने सॉरी फिफ्टी टू सिक्सटी के आसपास का माइलेज ये ऑफर कर देती है, जो कि काफ़ी अच्छा माइलेज आपको मिलेगा। टॉप स्पीड आपको 120 से 125 किलोमीटर पर आवर के आसपास की आपको इसकी मिल जाती है। जीरो टू हंड्रेड में इसे लगभग 16 से 15 सेकंड के आसपास के लगते हैं। अब आते हैं इसके रियर प्रोफाइल में। रियर में सबसे पहले आपको यहाँ पे 150 की बैचिंग मिल जाती है। रियर में आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छा जो है ट्विन शॉक एब्जॉर्बर आपको इसमें मिलेगा, काफ़ी अच्छे सस्पेंशन दिए है। ये बाइक के ब्रेक लीवर है जो कि काफ़ी अच्छे आपको मिलेंगे। यहाँ पे आपको एक अच्छी चीज़ मुझे लगी इसमें रियर फुटरेस्ट और ये फ्रंट फुटरेस्ट दोनों में आपको रबर भी मिलता है, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। चलो आपको इसका एक बार एग्जॉस्ट नोट दे देता हूँ कैसे ये एग्जॉस्ट साउंड करती है। ओह, गाड़ी गियर में है तो इससे पहले मैं गियर से हटा देता हूँ और आपको इसका एक बार एग्जॉस्ट नोट भी दे देता हूँ।
दोस्तों माफ़ी चाहूँगा, फिलहाल अभी इसमें जो है ना पेट्रोल नहीं है, इस वजह से ये चालू हो नहीं रही है। ठीक, रियर में आपको इसमें आपको 120 70 के आसपास के टायर से 120 80 के टायर आपको मिलेंगे। रियर में 220 230 mm की डिस्क प्लेट आपको यहाँ पे मिल जाती है। टेल लाइट आपको यहाँ पे एलईडी देखने को मिलेगी जो कि काफ़ी अच्छी लगती है। ग्रेबरल्स है इसके वन एंड टू, दो आपको ग्रेबरल्स मिलते हैं जो कि ऑब्वियस सी बात है दो ही मिलते हैं, बट एक अच्छी चीज़ आपको यहाँ पे मिलेगी। सीट में आपको स्प्लिट सीट मिलती है, वन एंड टू दो पार्ट में सीट है। सीट की जो फोम क्वालिटी है वो आपको यहाँ पे बेहतर देखने को मिलेगी। प्लस यहाँ पे आपको एक 150 की बैचिंग मिल जाती है और यहाँ पे लेडीज़ फुटरेस्ट इसमें नहीं मिलता, ध्यान रखिए ट्विन डिस्क में नहीं आता वो, नॉर्मल वाली में आता है वो अपनी सिंगल डिस्क में। ये बाइक का टैंक डिजाइन है, यहाँ पे आपको टैंक पैड भी मिल जाता है। बात करें स्पीडोमीटर के बारे में, सबसे पहले आप ये देख लीजिए इस टाइप की की आपको बाइक में मिलती है। स्पीडोमीटर पे दोस्तों फाइनली इसमें अब आपको फुली Digital Meter देखने को मिलता है। अगेन सेम मीटर जो कि N one sixty, N S two hundred, N S one twenty five सभी में सेम मीटर आया है। ठीक, जिसमें आपको जो फीचर है वो आपको देखने को मिलेंगे। जैसे सबसे पहले आप देख पा रहे हैं ये टाइम है, उसके बाद यहाँ पे फ्यूल इंडिकेटर है, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको ये स्पीडोमीटर है, यहाँ पे ओडोमीटर है, यहाँ पे ट्रिप वन ट्रिप टू है। ठीक, उसके बाद दोस्तों और चीज़ मिलेंगे, जैसे रिफ्यूल दिखा रहा है, उसके बाद इंजन ऑफ दिखा रहा है, उसके बाद और क्या फीचर है भाई इसमें, distance to empty indicator, service reminder, low oil indicator, low battery indicator, average fuel economic indicator, ये सारे फीचर आपको इस बाइक में देखने को मिल जाते हैं। ठीक, तो फीचर्स के मामले में भी दोस्तों ये बाइक बहुत अच्छी निकल के आती है। स्विचेस में ये पाँच स्विच है। ठीक, ये स्पीडोमीटर कंट्रोलर है, turn single lap, on, engine kill switch और एक सेल्फ का स्विच आपको बाइक में मिलेगा। मिरर की क्वालिटी आपको यहाँ पे बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है। चलिए बात कर ले दोस्तों इस बाइक के डायमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में। दोस्तों इस बाइक की जो ओवरऑल लेंथ है ना वो आपको देखने को मिलती है two zero three five M M की, ओवरऑल वीथ है सेवन फिफ्टी एम एम की, ओवरऑल हाइट है एक सौ पंद्रह एम एम की, ग्राउंड क्लियरेंस है एक सौ पैंसठ एम एम का, सीट हाइट है सात सौ पचासी एम एम की, व्हील बेस है तेरह सौ पैंतालीस एम एम का, कर्व हाइट एक सौ पचास के जी के आसपास का देखने को मिल जाता है। ठीक, तो ये था दोस्तों brand new Bajaj Pulsar 150 twin disc new model का कंप्लीट स्पेसिफिकेशन रिव्यू। अब दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना आपको ये बाइक कैसे लगी। मेरे हिसाब से दोस्तों बहुत अच्छी बाइक है, आपको इसके साथ में जाना भी चाहिए। कंपनी ने काफ़ी अच्छी जो बाइक इंडियन मार्केट में लेकर आई है। अब आप कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों आपको ये कैसी लगी। पर्सनली भाई मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है और लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद भी है। और कहीं ना कहीं दोस्तों मुझे ऐसा लगता है जो खासकर pulsar 150 ट्विन डिस्क है ना, इसका भाई रोल कॉल बहुत ज़्यादा इंडियन मार्केट में। अब आपको कैसे लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताना। सो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको एक छोटी सी इंटरेस्टिंग और अच्छी लगी होगी। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।